कोरोना वाइरस संक्रमन के कारण पूरे साल लोग देहशत में रहे। वाक्सीन के आते ही कहां रखना है और किन अस्पतालों में वाक्सीन लगेगा इसकी पूरी तैयारी प्रशासर और स्वास्री भाग की तरफ से कर ली गई है। प्रात्मिक्ता के तौर पर पहले कोरोना मरीजों के साथ फ्रेंट लाइन वरकरों वाक्सीन लगाया जाएगा। 65 साल से ज़्यादा उम्र के बुजुर्गों को प्रात्मिक्ता में उपर रखा गया है जिसके तहर उन्हें पहले वाक्सीन लगाया जाएगा। इसके बाद अन्य मरीजों को वाक्सीन दिया जाएगा। पट्ना जीला धिकारी ने सिविल सर्जुन को निर्देश चारी करते हुए कंटेंट में जोन में हर दिन कम से कम एक हजार टेस्ट कराने की बात कही है। साथ ही जो भी व्यक्ति होम आइसोलेशन में है उनके घर जाकर परिवार के लोगों की जानकारी इकठा करने का भी निर्देश दिया गया है। आपको बता दे कि स्वास्थ विभाग के आंकड़ों के अनुसार बिहार में मंगलवार देर शाम तक सक्री मरीजों की संख्या 5159 जबकि 2,33,791 लोग स्वस्थ होकर घर वापस लौच चुके हैं। वही म्रिदकों की संख्या 1300 पहुच गई है। ऐसे में अब तक कुल मरीजों का आंकड़ा देखा जाए तो बिहार में 2,440,249 तक ये आंकड़ा पहुच चुका है। पहुच चुका है।